यह तो कुछ भी नहीं, इसके लावा न, AI का यूज़ करके आप बहुत कुछ कर सकते हो, यह तो मैंने एक वीडियो दिखाए थी, इसके लावा न, फोडोस का यूज़ करके आप काफी बवाल चीज़ कर सकते हो, सारी चीज़ दिखाना वाला हूँ यहाँ पर हम जिस एप्लिकेशन का यूज़ करने वाले है वो यह वाली एप्लिकेशन है, इसके लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, यहाँ पर खोल दी न, आपको काफी सारे ओप्शन मिल जाएगे, इन AI टूल्स का यूज़ करके न, काफी अमेजिंग वीडियो और बना सकतो, यहाँ पर दिखाऊं तो अगर आपकी बलर फोटो है, तो उसको एनहेंस कर सकतो, किलियर कर सकतो, और अपनी AI इमेजिस जेनरेट कर सकतो, इस तरह की इमेजिस आप अपने फोटो के साथ बना सकतो, यहाँ पर आप देख सकतो कितनी बड़िया बड़िया फोटो तो यहाँ पर यह वाला photo मैं select करता हूँ और उपर मैंने अपना photo select कर लिया अब मेरा face जो है इस photo पर आचाएगा यहाँ जो है जो कि तरह से लग रहा है जरे करके हमारी पिक्चर बना दिया अब मैं उपर से इसको download भी कर सकता हूँ एक ये वाली और बना के देखता हूँ तो देखो इसने photo generate करके दे दी और ये काफ़े real लग रही है यहाँ पर इसने AI ने मेरा face यहाँ पर चिपका कर और ये पूरी photo बना दिया ये पूरी body वगरा सब AI ना बनाई है ऐसा ने है कि face cut करके इस photo के उपर लगा दिया ये पूरी AI ने generate करी है इसके अलावा यहाँ पर AI री style दिखेगा जैसे आप यहाँ पर टैप करोगे ना तो अपने cartoonish photos generate कर सकते हैं जोगी कुछ इस तरह के होंगे बागी यहाँ पर आपको colorize का भी option मिलता है कोई पुराना photo है इसके मैंने गांदी जी का एक पुराना photo select कर रहा है मैं इसको colorize करके दिखाता हूं ओ भाई साव यहाँ पर आप देख रहो ना इस थी कुछ इस तरह से तो इस तरह से पुराने photos भी color कर सकते हो यहाँ पर photo का एनिमेट करने का भी option दे रहा है मैं गांधी जी का ही एक photo select कर लेता हूं मैंने इसका face select कर लिया photo का और photo में गांधी जी है अब देखता है यह एनिमेट हो चुके है और अभी मैं दिखाता इस तरह से यह चीज आप कर सकते हुप भी काविसाए फीचर्स फट्री में मिल जाते है जिनको आप यूज कर सकता हो और इसके लावँ कुछ paid फीटेस है जैसे कि यहाँ पर AI video बना कर दिखाता हूँ जैसे कि मैं अभी AI video आपको शुरू में दिखाईती वह यहाँ आपब बना सकतो काफी सारे templates मिल जाएंगे तो जैसी कि मैं यह वाला template select कर लेता हूं और use this template का option है और मेरी पहले से recorded video है उसको select कर लेता हूं और इसके बाद trim कर लेना कितना part आपको रखना है और इसके बाद done कर देना और इसके बाद आपकी processing शुरू हो जाएगा इसमें कुछ time ल बनाई थी same video clip का use कर गए देखो एक यह वाली वीडियो बनाई थी एक मैंना आपको शुरू में दिखाई दी है और इसके अलावा मैंने और भी आवी सारी वीडियो बनाई थी जो कि आपको दिख रही है बागी यहाँ पर आपको beautify करने का option मिल जाता है अपनी photos को आप beautify कर सकतो AI का use करके यहाँ पर object remover भी मिलता है यहाँ पर हमारा जो फोडो स्लेक्ट कर लेता हूं और यहाँ पर AI का use करके काफी किलियर ली हम objects को remove कर सकते हैं यहाँ पर जैसे मैं इस box को remove करना चाहता हूं मैं इसको select कर लेता हूं और मैंने remove को tap कर दिया process हो चुकी है और यह कि आखे बटे जाएगे और मुझ से निकलेगा अपर ये क्या बवाल चीज है तो काफी सारी औरेटी वीडियोस होने डाल लगे लास्ट में दिख जाएगी और इस तरह की और भी काफी सारी AI वीडियोस आना वाली तो चैनल सुब्सक्राइब कर लेना मिलता अगली वीडियो अपय लोड़ेके लिए कि यह तु कुछ निए यह नहीं तरी यह तो कुछ नहीं फुनेजते लेकर यह तो कुछ नहीं थे लाएगाँ यह लीडियोस नहीं